नमसकार दोस्तों, Electrical Technician Channel में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज का वीडियो हमारा सोलर सेल का वाइरिंग हम किस परकासे हमारे घर में करेंगे उसके बारे में हैं। दोस्तों, यहाँ पे आप एक सोलर सेल देख रहे हैं। यहाँ पे जो हमने solar cell का इस्तमाल किये थे यदि यह 12 बोल्ट का है तो यहाँ पे जो हम बैटरी का इस्तमाल करेंगे वो भी हमारा 12 बोल्ट का बैटरी होगा ठीक है दोस्तों यहाँ पे जो हमारा बैटरी होगा उसका rating यानि की voltage हमारा solar cell के बराबर होना चाहिए दोस्तों य यहां पे हमें एक solar charge controller का इसको input power supply देने के लिए हम इस solar cell का इस्तमाल करेंगे तो इसके लिए हम क्या करते हैं कि यह जो हमारा solar cell है इसका जो positive terminal होती है वहाँ से एक वायर को connect करके लाएंगे और जो हमारा solar charge controller होती है उसका जो पहला terminal होता है यानि कि यह वाली terminal इस terminal पे हम वायर को connect कर देते हैं यह जो हमारा पहला terminal होती है इस terminal पे हम solar cell का जो positive wire होती है उसको connect करते हैं ठीके दोस्तों अब यह जो हमारा solar cell है इसका जो negative wire है उसको हम ले जाके इस दूसरे वाले terminal पे connect कर देंगे यह हमारा negative terminal हो जाएगा अब यहाँ पर हमने इसका connection कर दिया तो यहाँ पर जो हमारा solar charge controller था इसको input power supply मिले गया solar cell के दोरा ठीके दो को या भी कोई electrical equipment है जो DC से चलती है यदि मुझे उसको connect करना है तो मैं direct connect कर सकता हूँ यहाँ पर example के लिए मैंने आपको DC bulb दिखाया हूँ ठीके अब यदि मुझे इस DC bulb को direct connect करना है इसके दोरा यहाँ पर बैटरी का इस्तमाल backup के लिए के दा रहा है तो यहाँ पर मैं backup का इस्तमाल नहीं करना चाह रहा हूँ तो मैं क्या करूंगा यहाँ पर जो हमारा solar charge controller था इसका जो दो last terminal है यानि कि यह व हमारा जो बल्ब है उसको positive supply दे दूँगा इसी प्रकार से यह जो दूसरा terminal है यहाँ से एक वार को connect करके लेके जाऊँगा और इसको क्या करूंगा बल्ब को negative supply दे दूँगा ठीके दोस्तों अब यदि मैं इस प्रकार से connection करता हूँ तो यहाँ पे जो हमारा solar cell का output voltage मिलता है वो सीधे ही इस बल्ब को मिल जाएगा जिससे जितने ताइम यह हमारा solar cell voltage को produce करेगा उतने टाइम हमारा bulb गलू करेगा लेकिन यदि रात होती है तो यह रात में हमारा जो बल्ब है वो off जाएगे क्योंकि रात में हमारा solar cell होती है वो काम नहीं करता दोस्तों आपके मन म हमें एक सवाल आ रहा होगा कि यहां पर हम solar charge controller का इस्तमाल क्यों कर रे हैं दोस्तों दहिए यहां पर हम solar charge controller का इस्तमाल इसलिए कर रहे हैं कि यहां पर जो धूप है वो करेक्टी धूप है तो उस कंडिसर में यह जो solar cell है वो ज्यादा voltage प्रड्यूस करेगा आपको यहां पर मैं बता दूँ कि यह जो हमारा solar cell है यह 20 बोल्ट तक voltage को प्रड्यूस कर सकता है अब यदि मैं इसको डारेक्ट 20 बोल्ट दे दूँ तो हमारा जो बैटरी है वो डेमेज हो सकता है या फिर जो equipment हम connect करेंगे वो भी डेमेज हो सकता है इसलिए यहां पर हमें solar charge controller का इस्तमाल करना पड़ेगा यह जो solar charge controller है वो voltage को नियंत्रिट करेंगा यानि कि output voltage जो देगा वो constant voltage देगा ठीके दोस्तों अब देखिए अब यहां पर मैंने आपको बता रही है किस वगास यदि हमें बीना बैटरी का इस्तमाल किए DC appliance को करना है तो कैसे करेंगे ठीके अब यदि मुझे यहां पर बैटरी को भी कनेक करना है तो देखिए कैसे करेंगे यहां पर जो बैटरी है उसको connection करने के लिए हम क्या करेंगे यह हमारा solar charge controller है इसका जो तीसरा terminal है यह वाली इस terminal से हमें एक वार को connect करके इसको ले जाके हमारे जो बैटरी है उसके positive terminal पे connect कर देंगे जिससे क्या होगा जो हमारा positive supply है वो हमारे battery में पहुच जाएगी ठीक है अब यह जो हमारा four number का टर्मिनल है यह हमारा negative supply होती है ठीक है तो यहां से मैं एक वार को करने करके ले जाके हमारा जो बैटरी है उसको negative supply दे दूँगा तो यहां पे हमने connection कर दिये ठीक है दोस्तों तो यहां पे हमारा जो solar charge controller था उसमें जितने भी connection करने थे वह complete हो गया अब दोस्तों यहां आप इस परकार से connection करते हैं तो आपका जो solar cell है वो यहां धूप में है यानि कि voltage को produce कर रहा है तो क्या होगा यहां पे जो हमारा solar charge controller है वो इस battery को भी charge करेगा और कुछ हिस्सा इस bulb को देगा जिससे कि यह जो bulb है वो glow करेगा अब यह जो bulb है वो उसका load जादा है इस solar cell से तो उस condition में क्या होगा हमारा battery charge नहीं हो जितने भी power supply produce होगा वो सीधे इस output में चली जाएगी ठीक है अब यदि हमारा जो output load यानि कि लोड जो हम connect किये है यहां पे वो यदि कम है तो उस condition में हमारा battery charge होती है ठीक दोस्तों यहां पे आप लोड करने करने से पहले आपको यह मादर होना चाहिए कि आपका ज्यादा तो AC appliance होती है यानि कि AC load होता है ठीक दोस्तों तो यहां पे मैंने एक जामपर के लिए एक पंखा और दो LED बल्ब ले लिया हूँ ठीक दोस्तों देखिए यह जो हमारा पंखा और दो LED बल्ब है इसको चालू और बन करने के लिए यहां पे मैं एक switchboard का इस्तमाल क दो और यहां पे हमारे पास एक battery है आपको मालूम ही होगा battery DC supply देता है तो यहां पे हमें DC supply को AC में convert करना पड़ेगा तो AC में convert करने के लिए यहां पर हम एक inverter का इस्तमाल करेंगे ठीक दोस्तों तो यह हमारा inverter हो जाएगा इसके दोरा हम DC supply को AC में convert करेंगे तो यह जो हमार दोस्तों यहां पर मैंने normal inverter का इस्तमाल किया हूँ, इसलिए आपको solar charge controller का इस्तमाल करना पड़ेगा, दोस्तों यह जो हमारा inverter है, इसमें आपको 3 cable दिख रहे होगे, एक तो यह red वारा cable, दूसरा यह black वाली, और यह input power supply के लिए cable होता है, ठीक है, तो खुल मिला के inverter में 3 cable है अब यह जो हमारा inverter का red cable है, इस cable को हमें बैटरी के positive terminal के साथ connect करना होता है, तो यहां पर हमने इसको connect कर दिया, अब यह जो black cable है, इसको हम बैटरी के negative terminal के साथ connect कर देंगे, ठीक है, जिससे क्या होगा, हमारा inverter है, उसको input power supply बैटरी के दोरा मिल जाएगा, अब हमारा inverter था, इसको हमने input power supply दे दिया, बैटरी के दोरा, दोस्तों, यह जो हमारा inverter है, वो output power supply इस socket में देता है, अब यदि मुझे इस load को, इस inverter के साथ connect करना है, तो यहां से हमें power supply लेना पड़ेगा, तो यहां से power supply लेनी के लिए, मैं एक plug top का इस्तमाल करूँगा, ठीक दोस्तों, य हमारा plug top हो जाएगा, अब इस plug top के द्वारा ही, हम इस appliance को connect करेंगे, दोस्तों, यह जो हमारा fan और bulb है, इनको हम direct power supply यहां से ले जाके connect नहीं करेंगे, क्योंकि यह जो हमारा appliance है, उसको control करने कले, यहां पर हमने एक switch board का इस्तमाल किये थे, तो यहां से जो हमारा plug top है, उस उसमें से एक wire को connect करेंगे, और इसको ले जाके हमारा switch board है, उसके किसी भी एक switch के सार connect कर देंगे, दोस्तों, जिससे क्या हुआ, यह जो हमारा switch board है, इसमें face supply आजाएगी inverter के द्वारा, ठीके दोस्तों, अब दोस्तों, एक चीज़ हमें सा याद रखेगा, यहां पर आप इस switch board में, यह जो हमारा switch है, इसको input power supply मिलिया, अब यह जो switch है, इस switch के इस्तमाल में इस fan के लिए करूँगा, यानि कि इस fan को यदि मुझे चालू करना है, तो इस switch को प्रेस करके चालू करूँगा, लेकिन यह जो हमारा fan है, इसके speed को भी मुझे control करना है, तो इसके regulator है, उसको input power supply दे दूँगा, दोस्तों, यह जो हमारा regulator है, इसके output terminal से एक wire को connect करूँगा, और इसको ले जा के हमारा fan है, उसको input power supply दे दूगा, यानि कि fair supply दे दूगा, दोस्तों, यह जो हमारा fan होता है, उसके बीच में एक capacitor को भी connect करते हैं, दोस्तों, यह आप चालना चाते हैं किस पकार से हम fan का wiring करते हैं, तो उसके लिए मैंने एक video बनाया था, उस video में बहुत ही अच्छे तरीके से explain किया था, किस पकार से हम fan का wiring करते हैं, दोस्तों, यह आप उस video को देखना चाते हैं, तो उसका link मैंने description में दे दिया हूँ, आप वहाँ पे click करके उसको देख सकते हैं, ठीके दोस्तों, चलिए, आगे बढ़ते हैं, अब दोस्तों देखिए, यह जो मेरा socket है, इसको control करने के लिए मैं इस switch का इस्तमाल करूँगा, ठीके, तो इस switch को input power supply देने के लिए, मैं क्या करूँगा, यहां से wire को look करके, इस switch को input power supply दे दूँगा, अब यह जो हमारा switch है, इसके output terminal से wire को connect करूँगा, और इसको जाके हमारा socket है, उसके दाहिने वाले pin के साथ connect करूँगा, ठीके दोस्तों, तो यहां पी हमारा socket है, उसको face supply मिलिया, अब दोस्तों देखिए, यह जो हमारा bulb है, यह वाली, इस bulb को control करने के लिए, मैं इस switch का इस्त terminal से एक wire को connect करूँगा, और इसको लिया के हमारा जो bulb है, उसको face supply देदूगा, ठीके दोस्तों, अब दोस्तों देखिए, यह जो हमारा दूसरा bulb है, इसको control करने के लिए, इस switch का इस्तमाल करूँगा, तो इसको भी same connection करूँगा, यहां से एक wire को connect करके, इस switch को input power supply तो यहां पे हमारा जो face supply का connection था, वो complete हो गया, ठीके, दोस्तों, यदि आपको ये video पसंद आता है, तो प्लिस इस video पे आपका प्यार और support दिखा दिजीगा, दोस्तों, प्यार के लिए इस video पे like कर दिजीगा, और support के लिए एक प्यारा सा comment कर दिजीगा, दोस्तों, आप के like और comment मुझे inspire करते हैं कि आपके लिए और भी अच्छे अच्छे video बनाओ, तो please love और support दिखाने के लिए ना भूलिएगा, ठीके दोस्तों, चलिए आगे बरते हैं, अब हमें क्या करना है, न्यूटल सप्लाई का connection करना है, न्यूटल सप्लाई का connection करने के लिए ये जो ह left hand वाली pin है, वो हमारा neutral supply के लिए हो जाएगी, अब यहां पर हमारा जो load था, उनको भी neutral supply देना है, तो इनको neutral supply देने के लिए, मैं यहां से एक वायर को loop करूँगा, और इसको लेया के हमारा जो fan है, उसको neutral supply देदूगा, ठीक दोस्तों, अब यहां पर जो हमारा बल्ब ह उनको भी neutral supply देना है, तो उसके लिए यहां से एक वायर को loop करूँगा, और इन दोनों बल्ब को neutral supply देना है, अब दोस्तों देखिए, यह जो हमारा socket है, इस socket में एक और pin दिख रहा हुआ है, यह मोटा वाला pin, इस मोटे pin में हमें earth connect करना होता है, तो यहां से मैंने एक वा पारे में जानना चाहते हैं, तो उसके लिए मैंने एक वीडियो बनाए है, उस वीडियो का link में description में दे दूँगा, आप वहाँ पे click करके देख सकते हैं, यानि की जनकारी ले सकते हैं, ठीक दोस्तों चलिए, आगे बरते हैं, अब दोस्तों देखिए, यह जो हमने यहां पूपावर सप्प्लाई मिलेगा, इस बैटरी को चार्ज करने के लिए ठीक है, तो कैसी इसको चार्ज करेंगे, उसको ब्यारे में भी समझ लिए, यहां पे हमें इंवर्टर को eC पावर सप्लाई से चार्ज करने के जौद क्यों हैं, दोस्तों, यह जो हमारा सोलर सेल है, वो कैवल धूप में काम करता है, यानि कि इस solar cell पर यदि रोशनी पड़ती है, तो यह क्या करेगा, voltage को produce करेगा, जिससे हमारा बैटरी वो चार्ज होगा, अब यदि हमारा जो season है, वो बरसाद का या फिर थंड का मोसम है, तो उस बरसाद के मोसम में या फिर थंड के मोसम मे क्या होता है, धूप बहुत कम निकलता है, जिससे कारण से हमारा जो बैटरी है, वो अच्छे से चार्ज नहीं हो पाता, उस condition में हमें इस बैटरी को चार्ज करने के लिए AC पावर सप्लाई की जोड़ पड़ेगा, तो यहां पे मैं आपको बता देता हूँ कि कैसे करेंगा, अब यह जो हमारा MCB है, इस MC में जो input power supply होगा, वो man power supply होगा, यानी कि जो बिजली के खंबे से power supply आती है, उसको हम देंगे, यह जो हमारा MCB था, उसके एक terminal पे मैंने face supply कनेक कर दिया, और डूसरे terminal पे neutral supply कनेक कर दिया, अब यह जो हमारा MCB है, इसके outgoing terminal से मैं क्य इसकेवर ब्लोब नहीं होदा I dealth करें और taką सप्लाइग घंक तो क्क यहां मुझे प्रॉट्टो पलिक्सर इसलिए उल्ट गयाक दिखाना यहां पे यहां पर वाइरिंग उसको अच्छे सम spent शोड़ों कांगए इसलिए मेरी आपकर व्हूंट उल्टो कोणद दिखा दें ulis किरीगा ओब दोस्तों अब दोस्तों दीए- हुँग ऑफ मोंटेवाले पिन पीड मोटेवालों पिन होता है मोटे वाले पिन पर हमें अर्थ को इसके यहां से क्वार प्न को के कुनेक्ट करूंगा और इसको लिया इस plug top के द्वारा मैं इसको input power supply दूँगा अब दोस्तों देखिए यह जो केबल है यानि की charging वाली जो केबल है उस केबल को मैं क्या करता हूँ एक wire को connect करके लाऊँगा और इस plug top के सार connection कर दूँगा दोस्तों यहां पर है वो power supply यहां से लेके डारेक्ट power supply charging के लिए इस battery को देगा जिससे क्या होगा यहां पर हमारा जो solar cell वो भी इसको चार्ज करेगा बैटरी को और यहां से भी charging voltage मिलेगा जिससे यह जो बैटरी है वो हमारा खराब हो सकता है ठीक है हम इस plug top का इस्तमार उसी time करेंगे जब हमा माल करना है ठीक दोस्तों तो दोस्तों I hope कि आपको यह वीडियो पसंद आयोगा दोस्तों यदि आपको यह वीडियो पसंद आहीं तो please इस वीडियो पर like share और comment कर दीजिएगा और यदि आभी तका आपने हमारे चनल को subscribe लिए तो subscribe है अजिए इस वीडियो को देखने के ल अन्यवाद